नारेणपुर में आईडी ब्लास्ट की चपेट में आने से दो जवान घायल हो गई हैं नारेणपुर में आईडी ब्लास्ट की चपेट में आने से दो जवान घायल हो गई हैं भी रुप से घायल हो गई हैं और दोनों को अपचार चल रहा है फिलाल दोनों का अपचार यहां पर किया जा रहा है दोनों की तवियत स्थिर बताई जा रही है जिलास्पताल में जवानों को भरती कराया गया है जगदरपूर चलेंगा आशितोष तिवारी से बात करेंगा आशितोष कैसे आइडी का ब्लास्ट हुआ आखिर कब यहाधसा हुआ और कितने हताहत होने की खबर साबने आई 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 आउट बजे का इये घटना है और रोड ओपनिंग पाटी जो वहाँ पर लगी जो दवारा रखा हुआ था और आईडी के ऊपर जमान का पैर पैड़ गया जिससे इडी ब्लाश्ट हो गई जिसमें एक जमान बुर्टरिके से जक्मी हो गया है जिसका इलाज जिलास पता लानायत पूर में चल रहा है तो बस्तर में TCOC का सब्ता जब नक्सलियों के द्वारा चलाया जाता है और इस वक्त नक्सली ज़ो है ज्यादा सक्रिय नजर आते हैं और जमानों को नुक्सान फोग्चाने के लिए अलग अलग अग तंडे जो है वो अपनाते हुए नजर आते हैं TCOC के अगर सब्ता की अगर बात की जाए और देखा जाए तो बस्तर में जितने भी बड़ी घटनाएं हुई हैं वो इसी समय में हुई है और आज भी ये जो घटना है ये इसी समय में यहाँ पर जो नक्सली द्वारा अंजाम दिया गया है हाला कि कई बार ऐसा देखा गया है कि ID ब्लाश्ट करने के बाद जो नक्सली है वो जवाने को उपर ताबर तोर फाइरिंग करते हैं लेकिन यहां पर ऐसी कोई फाइरिंग नजर नहीं आई कहा जा सकता है कि पहले से ID को जो प्लांट करके यहां पर रखा हुआ था और जवान का जो पैर पड़ा जिससे वो ब्लाश्ट हो गया लेकिन जवान को है लगतार जारी इस पूरे मामले की सर्चिंग उपरिशन चल रहा है जे बिल्कुल जवानों को आपर भेजा गया है और सर्च किया जा रहा है कि आसपास कहीं कोई नकसली तो नहीं है या फिर जो ID को ब्लाश्ट करने में जो लंबा वायर लगाया जाता है जवान शहीद हो गया है सोनफुर्थ थनाश्रिश्ट की घटना बताई जा रही है आशी तो आशितोष के पास एक बार फिर चलेंगा आशितोष एक जवान शहीद हो गया है उसके लावा सर्चिंग उप्रिशन लगतार जारी है क्या कुछ हाथ लग सकता है सर्चिंग उप्रिशन के दर्मियाद देखिए जिस तरीके से ऐसे घटना जो नकसली अंजाम दिते हैं तो लगतार पार्टी को भेजा जाता है बैक अपार्टी भी वहां पहुंचते हैं और इलाके की पूरी तरीके से सर्चिंग की जाती है और यहां भी जो जवानों को भीजा गया है और सर्चिंग जारी है हाला कि अभी तक कुछ इसपश्ट निकल कर सामय नहीं आया है कि आखिर यह ब्लास्ट का प्लांट है आईडी प्लांट कप किया गया था और नक्सलियों के दोवारज़ार के कैसे ब्लास्ट किया गया हाला कि सर्चिंग जारी है और सर्चिंग के बाद यह इसपश्ट हो पाएगा कि क्या आजपास के जगों में कुछ लोग मिले हैं पुस्ताच के दौरान उसके बाद से इसपश्ट हो पाता है लेकिन जर्चिंग जारी है और जवान को जो मुख्याले लेकर आया जा रहा है और एक जवान जिसको जो गाहल हुआ था उसका इलाज भी वहाँ पर जारी है ठीक है बहुत शुक्त आश्टोष ख़वर को वस्तार से बतानी के लिए बातश्यूत करने के लिए तो अब तादे कि आई टी वीपी के दो जवान गाहल हुए थे जिनमें से एक जवान जवान जवाँ है